Hello everyone, welcome to Sweta Classes. बच्चों BPSC TRE 3.0 का जो एग्ज़ाम है उसको लेकर के आज आपकी बिहार ज्योग्राफी के क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो के साथ में। टोटल 20 पन्नों की आपकी पीडीएफ रहेगी, आई मीन 20 क्वेश्चंस की आपकी पीडीएफ रहेगी, ठीक है। और इसमें आपके जो सही आंसर है वो टिक है, क्योंकि जो बच्चे बहुत ही ज़्यादा जल्दी में रहते हैं वो देख सकते हैं, और नहीं तो फिर हम लोग इसको आराम से डिस्कस करते हैं। बिहार में दक्षिणी गंगा के मैदान की औसत ढाल क्या है? दक्षिण से उत्तर, उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम, पश्चिम से पूरब। देखो, अगर आप लोगों को कुछ चीज़ें ऐसे ना समझ में आए, अब मान लीजिए कि अगर आपको ये टिक ना लगा होता, ठीक है, और आपको ये आंसर नहीं पता होता, तो आप इसको कैसे निकालते? यहाँ पर कह रखा है दक्षिणी गंगा के मैदान की औसत ढाल, तो पहली बात तो जब दक्षिणी गंगा कह दिया तो कहीं ना कहीं ये चीज़ तो कंफर्म है कि इसकी जो ढाल है वो दक्षिण से ही जाने वाली है, ठीक है। लेकिन अब क्या पता दक्षिण से जाएगी, तो हम जब मैप देखते हैं अपने इंडिया का, ठीक है, तो हम देखते हैं कि बिहार हमें कहीं इस तरफ मिलता है, ठीक है, बिहार हमें कहीं इस तरफ मिलता है, और उत्तर और गंगा मैदान की औसत, ठीक है, और दक्षिण इस तरफ। तो ये कहाँ से जा रहा है? इधर से जा रहा है, ठीक है, इधर से गंगा मैदान किधर से जा रहा है? इधर से जा रहा है, तो दक्षिण से उत्तर। ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका बिल्कुल सही है। उत्तरी बिहार के मैदान निम्नलिखित में से किस काल से संबंधित है? तो ये चतुर्थ कल्प से, ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। बिहार में गंगा का उत्तरी मैदान कितने क्षेत्रफल पर विस्तृत है? तो आपसे गंगा मैदान का जो क्षेत्रफल है वो पूछा गया, तो ये छप्पन हज़ार नौ सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर है। इसके अलावा जब बात डिजिट्स की आएगी तो आपको 2011 से लेकर के रहने वाली सारी जनगणना का जो भी अनुपात रहना है वो आपको याद कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको लिंगानुपात, ये जो मतलब फिक्स डाटा होता है ना, ये आपको एकदम याद करके जाना है। बिहार में कुल प्रमंडलों की संख्या कितनी है? तो ये 9 है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। बिहार के उत्तर पश्चिम में स्थित हरहा नदी की घाटी को कहा जाता है, किसको कहा जाता है? तो हरहा नदी घाटी जो है ये आपकी कैमूर की पहाड़ी को कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता विंध्यन समूह की चट्टानों की नहीं है? विंध्यन समूह की जो चट्टानें हैं वो मयोसीन के मयोसीन काल की हैं, ये ही आपका जो इसमें ऑप्शन है वो गलत है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है ये ऑप्शन आपका बिल्कुल गलत है। इसके अलावा अगर आपसे क्वेश्चन में ये पूछ दिया जाए कि जो विंध्याचल समूह की चट्टानें हैं वो किससे बनी, तो ये इन चट्टानों में बालू पत्थर, ठीक है, क्वार्ट्जाइट, चूना पत्थर, डोलोमाइट और सेल प्रमुख है, ठीक है। तो आप इस चीज़ को याद में रखेंगे। बिहार में गंगा का दक्षिणी भाग कितने क्षेत्रफल पर विस्तृत है? अभी पहले तो उसने उत्तरी पूछा था, लेकिन अब दक्षिण पूछ रहा है, तो ये भी छोटी-छोटी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको याद रखना है। तैंतीस हज़ार छः सौ सत्तर, ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका बिल्कुल सही है। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। पैट पी ए टी अंचल अवस्थित है कहाँ? झारखंड में। और आप लोगों को बताना है कि बिहार से झारखंड किस सन में अलग हुआ था। नेपाल की सीमा को स्पर्श करने वाली बिहार की सबसे पूर्वी जिला कौन सी है? तो नेपाल के आ, सीमा को स्पर्श करने वाली बिहार की सबसे पूर्वी तो ये किशनगंज है शायद। हाँ किशनगंज ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका सही है। बिहार में कुल प्रखंडों की संख्या कितनी है? तो ये पाँच सौ चौंतीस है। बिहार का, बिहार राज्य का क्षेत्रफल भारत राज्य के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? आप देख रहे हैं कि किस किस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं और आपको यकीन मानिए यही क्वेश्चंस पूछे जाएँगे क्योंकि बिहार ज्योग्राफी के, बिहार भूगोल के जो प्रश्न हैं वो कुछ ऐसे ही हैं। और इसमें तो हम लोग बीस क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, फिर इसके बाद अगर आप लोग इस क्लास को अच्छे से पसंद करते हैं, आपको क्लास अच्छी लगती है और इसमें जहाँ तक मेरा टारगेट है वही हंड्रेड प्लस व्यूज़ वाला वो जाता है तो हम लोग क्लास सेकंड भी लेकर आएँगे, उसमें भी हम लोग बीस क्वेश्चंस आराम से डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। इसमें कोई फालतू की बात तो होती नहीं है तो आपका टाइम वेस्ट होने के कोई चांसेस भी नहीं है। बिहार राज्य का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत है? तो ये ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दो आठ छः, ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही है। ये एग्जैक्ट डाटा आपको याद रखना है, ठीक है। बिहार का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है जो नेपाल की सीमा को स्पर्श करता है? तो पश्चिमी चंपारण। और पहले कौन सा पूछा था? पहले शायद इसने उत्तरी पूछा था, देख लेते हैं। पूर्वी जिला पहले पूछा था तो वो किशनगंज था, और जब दक्षिण पश्चिमी पूछे तो आपका पश्चिमी चंपारण है। निम्नलिखित राज्यों में क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार किसके समीप है? तो पश्चिम बंगाल के है, ठीक है। बिहार के बाद बंगाल है, आप लोगों ने मैप में भी देखा होगा और मैप स्टडी जरूर कर लीजिएगा। हिमालय पर्वत का निर्माण किस काल में हुआ था? तो टर्शरी काल काल में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए सही था। बिहार के उत्तरी गंगा के मैदानी भाग का निर्माण हुआ है, उत्तरी गंगा मैदान बिहार में, तो ये कब हुआ है, कैसे हुआ है, किसकी सहायता से हुआ है? तो गंगा और उसकी सहायक नदियों के निक्षेप से हुआ है। ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही है। बिहार की औसत ऊंचाई कितनी है? बिहार की औसत ऊंचाई है एक सौ तिहत्तर फुट। ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका बिल्कुल सही है। बिहार के उत्तरी गंगा मैदान के भाग का निर्माण हुआ है, ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। बिहार का शहरी क्षेत्रफल है, ठीक है, बिहार का शहरी, अभी आपसे पूछा गया था कि भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत बिहार का क्षेत्रफल है। अब आपसे बिहार का जो शहर है, मतलब जो सिटी एरिया है, वहाँ का क्षेत्रफल पूछा है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। ये डाटा मैं आपसे बार बार कह रही हूँ, एग्जैक्टली आपको याद करना है, आपके पास ज़्यादा समय है नहीं। और जब आप पेपर दे करके आएंगे, जब आप पेपर दे रहे होंगे, अगर आपने ये वीडियो देखा है तो कहीं ना कहीं आप इन चीज़ों से रिलेट कर पाएंगे कि हाँ मैम ने कहा था कि हमको डाटा याद करके जाना है। किस किस का याद करके जाना है? जनगणना का याद करना है, लिंगानुपात का याद करना है, एजुकेशन का याद करना है, ठीक है। इसके अलावा आपको ये क्षेत्रफल वगैरह जो भी हैं, ठीक है, ये सब याद करना है। बिहार के दक्षिण पश्चिम क्षेत्र की पहाड़ियाँ किस समूह की हैं? तो ये विंध्यन की हैं, हम लोगों ने ऊपर ही देखा था, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही है। बिहार की सर्वोच्च श्रृंग सोमेश्वर श्रेणी की ऊंचाई है कितनी है? आठ सौ चौहत्तर मीटर। और इसी के साथ आपको ये भी जानने को मिलता है कि बिहार की जो सर्वोच्च श्रृंग श्रेणी है वो कौन सी है? तो वो सोमेश्वर है, ठीक है। ऑप्शन नंबर मतलब इस तरीके से भी आप चीज़ों को याद कर सकते हैं। कभी-कभी आपको क्वेश्चन में ही एक और क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। तो ये थे बच्चों हमारे बीस क्वेश्चन। होप सो आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.